ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं लता देवी चौहान। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री ने देश को आत्मनिर्भर बनाने की अपील की। मन की बात कार्यक्रम में श्री मोदी ने हर क्षेत्र में वृद्धि दर तेज करने और राष्ट्र के विकास के लिए आत्मनिर्भर भारत को महत्वपूर्ण बताया। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने आज वीडियो लिंक के जरिए महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना के बीच राष्ट्रीय राजमार्ग पर बनाए गए महत्वपूर्ण पुलों का उद्घाटन किया। जेईई और नीट में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों को परीक्षा केन्द्रों तक लाने ले जाने के लिए राज्य सरकार परिवहन की निःशुल्क व्यवस्था करेगी और ओएसडी और पीएसओ के कोरोना पॉजीटिव निकलने के बाद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने चार दिन के लिए स्वयं को आइसोलेट किया। मुख्यमंत्री की कोरोना जांच रिपोर्ट निगेटिव आई है। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत को हर क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के लोगों से अपील की है। आज आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में श्री मोदी ने कहा कि हर क्षेत्र में वृद्धि दर को तेज करना और देश का विकास आत्मनिर्भर भारत के लिए आवश्यक है। श्री मोदी ने कहा कि नई पीढ़ी में नवाचार और समाधान के क्षेत्र में बहुत कुछ करने की क्षमता है और हमें बेहतर कल के लिए इसका उपयोग करना होगा। प्रधानमंत्री ने देश की युवा प्रतिभाओं से भारत पर आधारित कम्प्यूटर गेम तैयार करने की अपील की। उन्होंने कहा कि ये गेम देश के समृद्ध इतिहास पर आधारित होने चाहिए। प्रधानमंत्री ने माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म के ऐप के बारे में भी बताया। उन्होंने छत्तीसगढ़ के चिंगारी ऐप का भी उल्लेख किया, जो युवाओं के बीच काफी लोकप्रिय हो रहा है। श्री मोदी ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत अभियान के लिए ऑनलाइन गेम और खिलौना क्षेत्र बहुत महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री ने स्टार्टअप कंपनियों से मिलकर काम करने और भारत को खिलौना उत्पादन के प्रमुख देश के रूप में स्थापित करने की भी अपील की। प्रधानमंत्री ने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति में बच्चों के जीवन पर खिलौनों के प्रभाव पर काफी ध्यान दिया गया है। प्रधानमंत्री ने कोरोना संकट के दौरान किसानों की भूमिका की भी सराहना की।
हमारे देश में इस बार खरीफ की फसल की बुआई पिछले साल के मुकाबले सात प्रतिशत ज्यादा हुई है। धान की रोपाई इस बार लगभग 10 प्रतिशत, दालें लगभग 5 प्रतिशत, मोटे अनाज कोर्स सीरियल्स लगभग 3 प्रतिशत, ऑयल सीड्स लगभग 13 प्रतिशत, कपास लगभग 3 प्रतिशत ज्यादा बोई गई है। मैं इसके लिए देश के किसानों को बधाई देता हूँ, उनके परिश्रम को नमन करता हूँ।
श्री मोदी ने कहा कि भारतीय कृषि कोष का निर्माण किया जा रहा है, जिससे प्रत्येक जिले की फसलों और उनके पोषण मूल्य की पूरी जानकारी मिल सकेगी। प्रधानमंत्री ने कहा कि ये समय उत्सव का होता है और कोरोना के संकट के बावजूद लोग पर्व और पर्यावरण के बीच संतुलन बनाकर काम कर रहे हैं। श्री मोदी ने सुरक्षा बलों के सहयोगी के रूप में असाधारण योगदान करने वाले श्वानों की भी चर्चा की। उन्होंने कहा कि हमारे सुरक्षा बलों के पास ऐसे कितने ही बहादुर श्वान हैं जो देश के लिए जीते हैं और देश के लिए अपना बलिदान भी देते हैं। प्रधानमंत्री ने छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के श्वान क्रैकर का भी जिक्र किया, जो आईईडी विस्फोट में शहीद हो गया था। प्रधानमंत्री ने कहा कि पांच सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाएगा। उन्होंने इस बात पर प्रसन्नता व्यक्त की कि शिक्षकों ने कोरोना संकट से उत्पन्न चुनौती को स्वीकार करते हुए इसे अवसर में बदल दिया है। श्री मोदी ने कहा कि वर्ष दो हजार बाईस में देश अपनी आजादी की पचहत्तरवीं जयंती मनाएगा। प्रधानमंत्री ने विद्यार्थियों से अपील की कि वे अपने जिले और क्षेत्र में स्वतंत्रता संग्राम के संबंध में अनुसंधान करें। उन्होंने कहा कि कुछ विद्यालयों के विद्यार्थी स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर पचहत्तर कविताएं लिखने और स्वतंत्रता आंदोलन के नायकों पर मंचीय कथाएं भी लिख सकते हैं। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने आज वीडियो लिंक के जरिए महाराष्ट्र के गढ़चिरौली जिले में दो सड़क परियोजनाओं के साथ ही तीन पुलों का उद्घाटन किया। जिन परियोजनाओं का आज उद्घाटन किया गया उनमें निजामाबाद जगदलपुर राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक तिरसठ पर प्रणहिता नदी पर स्थित पुल के साथ ही इसी राजमार्ग पर पाटागुडम के पास इंद्रावती नदी पर बना हाई लेवल ब्रिज भी शामिल है। इस अवसर पर अपने संबोधन में श्री गडकरी ने कहा कि इन महत्वपूर्ण पुलों के बन जाने से महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना के बीच राष्ट्रीय राजमार्ग के जरिए सड़क संपर्क स्थापित करने का कार्य पूरा हो गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कंटेनमेंट जोन के बाहर के क्षेत्रों में और गतिविधियां खोलने के नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। एक सितंबर से लागू हो रहे अनलॉक फोर में और अधिक गतिविधियां खोलने की प्रक्रिया आगे बढ़ाई गई है। इक्कीस सितंबर से सौ व्यक्तियों की सीमा के साथ सामाजिक, शैक्षणिक, खेल, मनोरंजन, सांस्कृतिक, धार्मिक, राजनीतिक कार्यों और अन्य सभाओं की अनुमति दी जाएगी। इक्कीस सितंबर से ओपन एयर थिएटरों को खोलने की अनुमति होगी। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कहा कि तीस सितंबर तक विद्यार्थियों और नियमित कक्षाओं के लिए स्कूल, कॉलेज, शैक्षिक और कोचिंग संस्थान बंद रहेंगे। ऑनलाइन या दूरस्थ शिक्षा की अनुमति दी जाएगी और इसे प्रोत्साहित किया जाएगा। कंटेनमेंट जोन से बाहर के क्षेत्रों में सिनेमा हॉल, स्विमिंग पूल, मनोरंजन पार्क, थिएटर और इसी तरह के अन्य स्थानों को छोड़कर सभी गतिविधियों को अनुमति होगी। व्यक्तियों और वस्तुओं का राज्य के अंदर और राज्यों के बीच आवागमन पर कोई प्रतिबंध नहीं होगा। इसी तरह की आवागमन के लिए अलग से अनुमति या स्वीकृति अथवा ई परमिट की आवश्यकता नहीं होगी। गृह मंत्रालय ने राज्यों को कंटेनमेंट जोन के बाहर किसी भी तरह का स्थानीय लॉकडाउन न लगाने की सलाह दी है।
राष्ट्रीय स्तर की प्रवेश परीक्षा जेईई और नीट में शामिल होने वाले विद्यार्थियों को परीक्षा केन्द्र तक ले जाने और वापस लाने के लिए राज्य सरकार निःशुल्क परिवहन की व्यवस्था करेगी। इस दौरान परीक्षा में शामिल हो रही छात्राओं के साथ उनके एक अभिभावक को भी निःशुल्क यात्रा की अनुमति होगी। वाहन में यात्रा के लिए परीक्षार्थियों को अपना प्रवेश पत्र दिखाना होगा। इस संबंध में राज्य सरकार द्वारा दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। निर्देश में जिला कलेक्टरों को कल इकतीस अगस्त से परीक्षार्थियों के लिए बसें चलाने को कहा गया है। निर्देश में कहा गया है कि परीक्षार्थियों की संख्या कम होने पर जीप और मिनी वैन जैसे वाहनों की भी व्यवस्था की जा सकती है। गौरतलब है कि संयुक्त इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा जेईई एक सितंबर से शुरू हो रही है। इस परीक्षा में प्रदेश के लगभग साढ़े तेरह हजार परीक्षार्थी शामिल होंगे। इसके लिए राज्य में पांच परीक्षा केन्द्र बनाए गए हैं। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle C G AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है CHHATTISGARH AIR NEWS. तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों के मिलने का सिलसिला लगातार जारी है। राजधानी रायपुर में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के विशेष कर्तव्यस्थ अधिकारी ओएसडी की कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजीटिव आई है। साथ ही मुख्यमंत्री के पीएसओ भी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। मुख्यमंत्री ने अपने ट्वीट संदेश में कहा है कि उनकी रिपोर्ट नेगेटिव है, लेकिन वे एहतियात के तौर पर चार दिन आइसोलेशन में रहेंगे। गौरतलब है कि कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री के सलाहकार राजेश तिवारी और उनके पूरे परिवार की कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजीटिव आई थी। इधर बिलासपुर के सरकंडा थाने में दो पुलिसकर्मी कोरोना संक्रमित मिले हैं। वहीं बेमेतरा विधायक आशीष छाबड़ा भी कोरोना पॉजीटिव पाए गए हैं। उधर दुर्ग जिले में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक बैंक ऑफ बड़ौदा के चार कर्मी और एक ही परिवार के छह सदस्य सहित बावन नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है। वहीं जांजगीर चांपा जिले में चौबीस नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। इस बीच प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत की संख्या में भी लगातार बढ़ोतरी हो रही है। बिलासपुर जिले के सीपत थाना प्रभारी मान सिंह राठिया की आज एम्स रायपुर में उपचार के दौरान मौत हो गई। बिलासपुर पुलिस अधीक्षक ने सीपत थाना को आगामी आदेश तक बंद करने के निर्देश दिए हैं। वहीं बिलासपुर शहर के टिकरापारा इलाके में एक व्यवसायी परिवार में भी पति, पत्नी और पुत्र की कोरोना संक्रमण से मौत हो गई है। उधर राजनांदगांव जिले में भी कोरोना संक्रमण से तीन व्यक्तियों की मौत हो गई है। इस बीच राजनांदगांव जिले में सर्दी, खांसी और बुखार के मरीजों को बिना पहचान बताए दवाई दुकान से दवा नहीं दी जाएगी। स्वास्थ्य विभाग ने सभी मेडिकल स्टोर्स को इस संबंध में दिशा निर्देश जारी कर रजिस्टर बनाने को कहा है। इधर रायगढ़ शहर में चौदह दिन के लॉकडाउन के बाद कल से दुकानें खुलेंगी। सब्जी और फल की दुकानों को सुबह सात से दोपहर एक बजे तक और अन्य दुकानों को सुबह नौ से शाम पांच बजे तक खोलने की अनुमति दी गई है। रविवार को बाजार बंद रहेंगे। राज्य सरकार ने प्रदेश के कुछ निजी लैब और अस्पतालों को भी कोरोना संक्रमण की पहचान के लिए जांच की अनुमति दी है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा रायपुर के छह निजी लैबों को कोरोना संक्रमण की आरटी पीसीआर जांच की अनुमति दी गई है। इनमें core diagnostic lab, doctor Lal path lab, SRL path kind, Metropolis health care और सब अर्बन लैब शामिल हैं। इसके अलावा नया रायपुर के बालको मेडिकल सेंटर और रायगढ़ के ओपी जिंदल अस्पताल को ट्रू not test की अनुमति दी गई है। साथ ही रामकृष्ण केयर, मेडिशाइन, श्री नारायणा और we care अस्पताल तथा बिलासपुर के अपोलो और कोरबा के एडवांस डायग्नोस्टिक सेंटर को रैपिड एंटीजन किट से कोरोना जांच की अनुमति दी गई है। कोई भी व्यक्ति इन निजी लैबों और अस्पतालों में स्वयं के खर्चे पर कोरोना संक्रमण की जांच करा सकता है। प्रदेश में बीते चार दिनों से हो रही बारिश का दौर आज कुछ थम गया। हालांकि राज्य के कई हिस्सों में अभी भी जल भराव की स्थिति बनी हुई है। वहीं कई नदी नाले उफान पर हैं, जिससे आवागमन प्रभावित हुआ है। धमतरी जिले में पानी की आवक लगातार बढ़ने से गंगरेल बांध के तीन गेट खोल दिए गए हैं। माडमसिल्ली बांध के गेट पहले ही खुल चुके हैं। इधर जांजगीर चांपा जिले के शिवरीनारायण में महानदी का पानी शबरी पुल से नीचे आ गया है। इसके बाद मार्ग पर भारी वाहनों को छोड़कर अन्य वाहनों के लिए आवागमन बहाल कर दिया गया है। हालांकि शिवरीनारायण क्षेत्र की कई निचली बस्तियों में अभी भी जल भराव की स्थिति है। इन बस्तियों के प्रभावित लोगों को राहत शिविरों में ठहराया गया है। उधर बेमेतरा जिले के नांदघाट में शिवनाथ नदी उफान पर है। बारिश के कारण नांदघाट के आसपास के कई क्षेत्र और गांव टापू में तब्दील हो गए हैं। साथ ही करमसेन गांव का संपर्क आसपास के इलाकों से टूट गया है। वहीं दुर्ग जिले के आज गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू ने अपने विधानसभा क्षेत्र का भ्रमण किया और अनेक गांव पहुंचकर ग्रामीणों से मुलाकात की। इस बीच जिले के प्रभारी सचिव सिद्धार्थ कोमल सिंह परदेशी ने भी आज जिले के जलभराव वाले इलाके का निरीक्षण किया। श्री परदेशी राहत शिविरों में भी पहुंचे और प्रभावितों से चर्चा की। इधर बालोद जिले के हल्दी गांव में एक अधेड़ के खरखरा नदी में बहने की खबर मिली है। फिलहाल बचाव दल अधेड़ की तलाश कर रहा है। वहीं राजनांदगांव जिले के कोहका में शिवनाथ नदी में डूबने से एक युवक की मौत हो गई। हिमालय के तराई के ऊपर बने कम दबाव के क्षेत्र की वजह से प्रदेश में अगले चौबीस घंटों के दौरान कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। वहीं कुछेक स्थानों पर गरज चमक के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में तापमान में बढ़ने की संभावना है।
प्रदेश में राष्ट्रीय पोषण माह अभियान की शुरूआत एक सितंबर से की जाएगी। वैश्विक महामारी कोरोना को देखते हुए इस साल राष्ट्रीय पोषण माह को डिजिटल जन आंदोलन के रूप में मनाया जाएगा। इस दौरान कुपोषण के प्रति जन जागरूकता के लिए वर्चुअल कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। साथ ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का अधिक से अधिक उपयोग किया जाएगा। यह अभियान आगामी तीस सितंबर तक चलेगा। गौरतलब है कि कुपोषण के स्तर में कमी लाने के उद्देश्य से वर्ष दो हजार अट्ठारह से देशव्यापी पोषण अभियान का संचालन किया जा रहा है। प्रदेश के सीमावर्ती राज्यों मध्यप्रदेश और महाराष्ट्र के साथ छत्तीसगढ़ पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक कल साल्हेवारा में संपन्न हुई। बैठक में माओवादियों की वर्तमान गतिविधियों और भविष्य में उनके खिलाफ संयुक्त अभियान चलाए जाने को लेकर विचार विमर्श किया गया। बैठक में प्रदेश के राजनांदगांव, कबीरधाम, मध्यप्रदेश के बालाघाट और महाराष्ट्र की सीमा से लगे जिलों के पुलिस अधिकारी शामिल हुए। पंचायत और ग्रामीण विकास मंत्री टीएस सिंहदेव आज रात साढ़े सात बजे आकाशवाणी रायपुर से प्रसारित विशेष कार्यक्रम हमर ग्राम सभा में मनरेगा के बारे में विस्तार से जानकारी देंगे। इस कार्यक्रम को मीडियम वेव नौ सौ इक्यासी किलो हर्ट्ज पर सुना जा सकता है। इस कार्यक्रम को प्रदेश स्थित आकाशवाणी के सभी केन्द्र एक साथ रिले करेंगे। आशुरा ए मुहर्रम आज छत्तीसगढ़ सहित देश में श्रद्धा के साथ मनाया जा रहा है। यह दिन पैगम्बर मोहम्मद के नवासे हजरत इमाम हुसैन और उनके साथियों की शहादत की याद में मनाया जाता है, जिन्होंने सत्य और न्याय के लिए कर्बला में अपने प्राणों का बलिदान दिया। वैश्विक महामारी कोरोना को देखते हुए इस बार ताजिया जुलूस नहीं निकाले जा रहे हैं। इस्लामिक कैलेंडर के सबसे पवित्र महीने मुहर्रम के दसवें दिन आज यौम ए आशूरा पर प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी ने हजरत इमाम हुसैन की शहादत को याद किया। श्री मोदी ने कहा कि हजरत इमाम हुसैन के लिए सत्य और न्याय से बड़ा कुछ भी नहीं था। और अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ओणम पर्व के अवसर पर प्रदेशवासियों को विशेषकर मलयाली समुदाय को के लोगों को बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। इस मौके पर उन्होंने सभी लोगों के जीवन में सुख समृद्धि और खुशहाली की कामना की है। राज्य के बीजापुर और दंतेवाड़ा जिले को छोड़कर प्रदेश के बाकी जिलों की बारह सौ अस्सी प्राथमिक साख समितियों के पुनर्गठन के लिए दस सितंबर तक दावा आपत्ति आमंत्रित किया गया है। इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के तहत संचालित कृषि, उद्यानिकी और कृषि अभियांत्रिकी महाविद्यालयों के स्नातकोत्तर तथा पीएचडी पाठ्यक्रमों में दाखिले की प्रक्रिया पांच सितंबर से प्रारंभ होगी। प्रवेश के इच्छुक छात्र तीस सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। महासमुंद जिले के लभराखुर्द में स्थित अस्थायी गौठान में फिर से सात मवेशियों की मौत हो गई है। अब तक इस गौठान में चौदह मवेशियों की मौत हो चुकी है। इसी जिले के लभराखुर्द के पास अज्ञात वाहन की चपेट में आने से एक महिला की मौत हो गई। वहीं तीन अन्य लोग घायल हो गए हैं। कोरिया जिले के मनेन्द्रगढ़ वनमंडल में भड़वार गांव में सात हाथियों के दल ने ग्रामीणों के कई घरों को क्षति पहुंचाई है। वहीं फसलों को भी नुकसान पहुंचाया है।
और महासमुंद जिले के सिंघोड़ा थाना क्षेत्र में पुलिस ने वाहनों की जांच के दौरान तीन आरोपियों से सत्तर किलो गांजा बरामद किया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री ने देश को आत्मनिर्भर बनाने की अपील की। मन की बात कार्यक्रम में श्री मोदी ने हर क्षेत्र में वृद्धि दर तेज करने और राष्ट्र के विकास के लिए आत्मनिर्भर भारत को महत्वपूर्ण बताया। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने आज वीडियो लिंक के जरिए महाराष्ट्र, CHHATTISGARH और तेलंगाना के बीच राष्ट्रीय राजमार्ग पर बनाए गए महत्वपूर्ण पुलों का उद्घाटन किया। जेईई और नीट में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों को परीक्षा केन्द्र तक लाने ले जाने के लिए राज्य सरकार परिवहन की निःशुल्क व्यवस्था करेगी। और ओएसडी और पीएसओ के कोरोना पॉजीटिव निकलने के बाद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने चार दिन के लिए स्वयं को आइसोलेट किया। मुख्यमंत्री की कोरोना जांच रिपोर्ट नेगेटिव आई है। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।